आज हम बनाएंगे orange juice और वो भी पांच संतरे से इतना सारा जूस। गाइस आप मार्केट से इतना महंगा जूस पीते हो, वो भी सिर्फ एक गिलास मिलता है तीस या चालीस रुपए में, लेकिन आप पांच orange से इतना सारा जूस अपनी फैमिली के लिए निकाल सकते हो।
Hello everyone, welcome back to my channel Preeto ki Easy Recipes में। तो अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो चैनल को एक लाइक ज़रूर कर देना, न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना, शेयर करना ना भूलें। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
वीडियो को फुल वॉच करना, स्किप मत करना, नहीं तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने पांच संतरे लिए हैं और वीडियो गाइस अच्छी लगी तो एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो देखिए यहाँ पे मैंने पांच संतरे लिए हैं और पांच संतरे से मैं बहुत सारा जूस निकालने वाली हूँ और वो भी fresh juice. आप मार्केट में तीस चालीस रुपए का एक गिलास जूस पीते हो, लेकिन अगर हम पांच संतरे से अपने फैमिली के लिए तीन से चार ग्लास का जो है ये संतरे का जूस हम बना सकते हैं और वो भी बहुत आसानी से, शुद्ध और एकदम फ्रेश। तो देखिए मैंने यहाँ पे छिलका उतार लिया है और ये इस छिलके को हम फेंकेंगे नहीं, इसका जो है बड़ा काम का चीज़ होता है। इसको हम धूप में सुखाने वाले हैं। इसका हम बनाएंगे एक बढ़िया होम रेमेडी फेस पैक। तो चलिए अब यहाँ पे हम जो है, अ, बनाते हैं, किस तरह से बनाना है। तो यहाँ पे मैंने संतरे को जूसर मिक्सर में मैंने निकाल लिया है। तो देखिए एक कटोरा मैंने आधा कटोरा जूस निकाला है पांच संतरे से। गाइस यहाँ पे वीडियो थोड़ी सी स्किप हो गई थी, इसलिए मैंने जो है मैं दिखा नहीं पाई, बट लेकिन हम तुम्हें पूरा दिखाएंगे किस तरह से हम जूस निकालते हैं और वो भी बहुत सारा जूस निकालने वाले हैं। तो पहले मैंने मिक्सर के जो है सारे पार्ट को हटा देंगे और देखिए अभी इस वाले भाग में बहुत सारे जूस है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। और इसके बाद ये जो पल्प है ना, इतना सारा इसमें जूस है, कम से कम ये एक गिलास जूस इसमें होगा। तो चलिए इसको निकालना कैसे है, किस तरीके से, तो हम इसको आपको वीडियो दिखाएंगे। और इसमें बहुत सारा जूस भरा हुआ है, एकदम बढ़िया fresh juice. तो देखिए मैंने एक कटोरे में सारा पल्प निकाल लिया है। इसमें मैंने एक कप जो है पानी डाला है, पीने वाला पानी डाला है और पानी डाल के मैंने अच्छे से पल्प में मिक्स कर लिया है। अब इसको छन्नी की मदद से और इसको बढ़िया हम छान लेंगे। तो एक स्पैचुला ले लीजिए, उसको अच्छे से ऐसे निचोड़ लीजिए। तो आप देखेंगे इतना सारा इसमें जूस निकलेगा कि हम क्या बताएं। तो इस तरह से आप इसको फेंके ना, घर पे अगर आप orange juice बना रहे हो या गाजर का जूस बना रहे हो, किसी भी चीज़ का जूस बना रहे हो, तो इसका जो पल्प है ना उसमें थोड़ा सा पीने वाला पानी डाल दीजिए और बढ़िया अच्छे से पल्प को निचोड़ लीजिए और बहुत सारा आपका जूस निकलने वाला है। तो देखिए गाइस, यहाँ पे कम से कम ये एक गिलास जूस होगा। और ये जो पल्प है ना, इसको आप फेंकिएगा मत, ये आप जो फेस पाउडर बना के आप यूज कर सकते हो, अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हो। तो इसको आप धूप में सुखा के बढ़िया एक फेस पैक पाउडर बना सकते हो। तो गाइस है ना ये काम का, आप पाउडर भी बना लीजिए और जूस भी फ्रेश पी लीजिए। तो आप घर पे संतरे लाइए, आप बहुत सारे इसके फ़ायदे उठाइए। तो देखिए इतना सारा मैंने जूस निकाला है जो पल्प से निकलता है, और ये जो रियल जूस है इसमें हम मिक्स कर देंगे, बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि मैंने इसमें पानी मिलाया है। और बस ये देखिए मेरा कम से कम दो से तीन ग्लास जूस बनके रेडी हो गया, वो भी एकदम फ्रेश ताज़ा जूस। तो गाइस आप ज़रूर घर पे बनाइए इस तरीके से और पूरी फैमिली भी इंजॉय करिए, क्योंकि जूस जो है बहुत फ़ायदेमंद होता है सुबह सुबह, और orange में तो विटामिन सी भरपूर मिलता है। तो देखिए मैंने इस तरीके से जो है ग्लास में सारा जूस निकाल लिया है। तो ये हमने तीन ग्लास बनाया है, एक थोड़ा सा भी कम है, बट मैंने पांच संतरे से इतना सारा जूस बनाया, बहुत बड़ी बात है गाइस। तो आप इस तरीके से जूस अपने घर में बना के एंजॉय कर सकते हो और एकदम बढ़िया मीठे जूस, बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि हमने अब इसको घर पे बनाया है। तो बस आप मार्केट से अच्छा है बढ़िया मिलावटी से, तो आप घर पे आप fresh juice, ताज़ा जूस बना के पी सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ गाइस ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं ऐसे मिलूंगी न्यू आइडिया और न्यू तरीके के साथ, न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching, bye bye. Please like share and subscribe ज़रूर कर लेना।